WHO की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में करीब 120 मिलियन से अधिक लोग स्मोकिंग करते हैं। ये अलग अलग ब्रांड के सिगरेट पीते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि इनमें से अधिकतर ब्रांड एक ही कंपनी के हैं? इन्हें बनाने वाली कंपनी का नाम आईटीसी है। आईटीसी भारत की टॉप सिगरेट प्रोडक्शन कंपनी है। इसके साथ ही ये कई और सेगमेंट में अपने बिजनेस को रन करती है। आईटीसी कैसे भारत की एक टॉप कंपनी बनी? आईटीसी का मालिक कौन है? ऐसे सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में आज हम देने वाले हैं। आईटीसी का इतिहास काफ़ी ज़्यादा पुराना है। इस कंपनी को आज़ादी से पहले बनाया गया था और तब यह एक ब्रिटिश कंपनी हुआ करती थी, लेकिन आज के समय में यह एक इंडियन कंपनी है जो कि भारत में cigarette, food products, lifestyle product जैसे प्रोडक्ट बनाती है और उसको सेल भी करती है। आप हर रोज़ इसके कई ना कई प्रोडक्ट्स यूज़ करते होंगे जिसके नाम आपको तो पता होगा, लेकिन उनको बनाने वाली कंपनी के बारे में आप नहीं जानते होंगे और जिसका मैन्युफैक्चर मतलब कि यही करती है, आईटीसी ही करती है। साल 1910 में भारत में पहले W D and H O Wills नाम की एक ब्रिटिश कंपनी हुआ करती थी और ये कंपनी टोबैको प्रोडक्ट्स का ट्रेड करती थी। इसके लिए कंपनी ने कई टोबैको प्रोडक्शन करने वाले किसानों से पार्टनरशिप भी किया था। इसकी पहली सिगरेट फैक्ट्री 1913 में बेंगलोर में लगाई गई थी। 1910 में इस कंपनी का नाम बदलकर Imperial Tobacco Company of India Limited रखा गया था। इसके बाद इसका नाम 1970 में इंडियन टोबैको कंपनी रखा गया और जो साल 1974 में आईटीसी हो गया। आईटीसी का पूरा नाम इंडियन टोबैको कंपनी है। आईटीसी सिगरेट तो बनाती ही है, लेकिन इसके साथ या कई और भी प्रोडक्ट्स बनाती है जिसका यूज़ आप ज़रूर करते होंगे। इनके कई ब्रांड्स हैं जैसे कि आशीर्वाद आटा, Sunfeast biscuit, Bingo snacks, Kitchens of India masala, Vivel, Engage, Supriya, Selvon, ऐसे कई ढेर सारे ब्रांड्स हैं जो इनके ही हैं। मतलब कि यह कंपनी इन सभी ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स को बनाती है और उसको सेल करती है। और आपने कभी ना कभी इनके प्रोडक्ट्स को ज़रूर यूज़ किए होंगे, जैसे कि आपने कभी ना कभी तो सनफीस्ट की बिस्किट खाई ही होगी, बिंगो तो आपने खाया ही होगा, एंगेज जो कि डिओड्रेंट्स होता है उसको भी आपने कभी ना कभी तो यूज़ किया ही होगा। तो ये सभी आईटीसी के द्वारा बनाए हुए प्रोडक्ट्स हैं। इनके अलावा आईटीसी एजुकेशन सेगमेंट में भी काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स बनाता है, जैसे कि क्लासमेट और पेपर क्राफ्ट के जो ब्रांड हैं वो आईटीसी के ही अंदर आते हैं। आईटीसी के सिगरेट ब्रांड ही काफ़ी ढेर सारे हैं जिन्होंने भारत में अधिकतर मार्केट को कब्जा कर रखा है, जैसे कि Gold Flake, American Club, Will Navy Cut, Bristol, Flake, India Kings, Classic, Players, Caesar, Capstan, Captain जैसे कई ढेर सारे प्रोडक्ट्स हैं जो कि सिर्फ सिगरेट ब्रांड के ही अंडर आते हैं। कुल मिलाकर सिगरेट से लेकर आटे तक की आईटीसी कई ढेर सारे प्रोडक्ट्स बनाता है। आईटीसी अब देश की सबसे बड़ी कंपनी बन चुकी है, लेकिन यह हमेशा से ऐसा नहीं था। पहले ये सिर्फ टोबैको प्रोडक्ट्स ही बनाती थी, लेकिन बाद में वाईसी दिवेसर के गाइडेंस में इस कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा तरक्की की। इस कंपनी की सफलता का क्रेडिट वाईसी दिवेसर को ही जाता है। वाईसी दिवेसर ने अपने चार साल के कार्यकाल में आईटीसी के प्रोडक्ट्स का एक्सपेंशन कम किया। उन्होंने आईटीसी को एग्रीकल्चर, एफएमसीजी IT जैसे फील्ड्स में भी खड़ा किया। देश की इकोनॉमी में इन्होंने बहुत ही ज़्यादा योगदान दिया था, जिसकी वजह से इन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था। वाईसी देवेश्वर का विजन आईटीसी के प्रोडक्ट्स को घर घर तक पहुंचाना था। इसी विजन को पाने के लिए उन्होंने आईटीसी को अलग अलग फील्ड में इस्टेब्लिश किया। उन्होंने बिस्किट, आटा, नूडल्स, शैम्पू, कॉफ़ी, साबुन, जूस, क्रीम जैसे कई प्रोडक्ट्स बनाए, जिन्हें लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और आपने कभी ना कभी तो ई चौपाल के बारे में नाम सुना ही होगा। भारत के गांव में यह प्रोग्राम काफ़ी ज़्यादा फेमस है। भारत में ई चौपाल को आईटीसी ने ही शुरू किया था। आईटीसी द्वारा साल 2000 में इसे किसानों के लिए शुरू किया गया था, ताकि किसान अपने प्रोडक्ट्स को इंटरनेट पर पहुंचा सके। आईटीसी की इस पहल के कारण किसानों के ज़िंदगी में कई पॉजिटिव बदलाव आए। देश के एग्री मार्केटिंग में ई चौपाल कामयाबी की पहली मिसाल है, जिसको आईटीसी ने ही शुरू किया था। आईटीसी ब्रांड लीडरशिप के मामले में काफ़ी आगे है। इनके जितने भी ब्रांड हैं उन्हें मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सहारा दिया जाता है। इनका आशीर्वाद आटा नंबर वन आटा ब्रांड है, जो कि आटे के सेगमेंट में है। दूसरा स्नैक के मामले में बिंगो इनका नंबर वन स्नैक फूड है। सनफीस्ट क्रीम बिस्किट में नंबर वन है। मंगलदीप की अगरबत्ती दूसरे पोजीशन पे है और धूप बत्ती पहले पोजीशन पे है। इंगेज दूसरा सबसे ज़्यादा बिकने वाला डिओड्रेंट्स है। यिप्पी दूसरा सबसे ज़्यादा बिकने वाला नूडल्स है। क्लासमेट नोटबुक के मामले में नंबर वन ब्रांड है ही। आईटीसी पहले से ही एक ब्रिटिश कंपनी हुआ करती थी, लेकिन बाद में इसमें इंडियन स्टेक्स बढ़ाई गई। अब यह पूरी तरीके से एक इंडियन कंपनी है। आज के समय में यह एक भारतीय कंपनी है और इसके चेयरमैन संजीव पुरी हैं। इस कंपनी के लगभग 30% स्टेक्स अभी भी फॉरेन ऑर्गेनाइजेशन के पास ही है। आईटीसी को आज इस मुकाम पर लाने वाले वाईसी देवेश्वर हैं। वे ऐसे समय में इस कंपनी के चेयरमैन बने जब कंपनी की हालत ठीक नहीं थी और कंपनी अपने एक्सपेंशन की वजह से घाटे में चल रही थी। बिजनेस में डाइवर्सिफिकेशन लाने की कोशिश के चलते कंपनी को इस दिशा पर किया गया कि सभी अटेम्प्ट इस पर असफल हो रहे थे। ऐसे में कंपनी को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो रहा था। तब अपनी स्किल और डिलीजेंस की मदद से देवेश्वर ने इस कंपनी को ऐसे सिचुएशन से बाहर निकाला और इसको प्रॉफिटेबल बनाया। आईटीसी को प्रॉब्लम से निकालने के साथ साथ देवेश्वर ने तंबाकू के बिजनेस के अलावा कंपनी को और भी ज़्यादा फील्ड में एक्सपैंड किया। तंबाकू पर कंपनी की डिपेंडेंसी को उन्होंने कम किया, क्योंकि उस समय और आज भी तंबाकू प्रोडक्ट को लेकर कॉन्ट्रडिक्शन काफ़ी ज़्यादा होता रहता है। आईटीसी कंपनी अब एक ऐसी कंपनी बन गई है जिनके प्रोडक्ट्स न सिर्फ भारत में ही यूज़ होते हैं बल्कि दूसरे देशों में भी यूज़ किए जाते हैं। आईटीसी का जो मुख्य सफलता का आधार है सिर्फ तंबाकू प्रोडक्ट बेचना ही नहीं, बल्कि और भी जो रोज़मर्रा वाले काम के प्रोडक्ट्स हैं उनको भी सेल करके वे अपने रेवेन्यू को जनरेट करते हैं। जैसे कि आटा, साबुन, स्नैक्स, बिस्किट्स, ये सभी को सेल करके वो अपनी रेवेन्यू को जनरेट करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आईटीसी के बारे में आप काफ़ी कुछ जान गए होंगे। तो अगर आप ऐसी और भी ज़्यादा कंपनीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो आप बगल वाली वीडियो ज़रूर देखें। सो थैंक you everyone. अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक यू, धन्यवाद, have a good day.